Hello and welcome friends, आज का हमारा ये जो topic है, वो MS Word और Libra Writer को ले करके है और दोनों ही के बीच में एक खास tab है, जहां हम spelling और grammar को चेक करते हैं उसको ले करके हम comparison करने वाले हैं, तो अभी बात कर लेते हैं MS Word 2007 की तो देखे 2007 version जो है, उसमें green line जो आती है, इसका मतलब है कि grammar की error है और यहां पर देख सकते है red line का मतलब है कि spelling की error है, तो grammar की error समझ गया spelling की error कैसे, यानि कि देखे grammar की spelling जो लिखी हमने, वो जो है इसमें यह लिखा है तो यह नीचे red underline आ रही है, इसका मतलब है कि spelling की error है, ठीक है तो यह बात आपके समझ में आ रही होगी, लेकिन कभी-कभी जब हम net पर search करते हैं तो सवाल यह बनता है कि net पर question दिया होता है कि spelling and grammar check command is in इस तरह का question दिया होता है, और उसमें चार option होते है, tools menu, insert menu, ठीक है review tab उसमें कहीं दिया नहीं होता है, review menu कहीं दिया ही नहीं होता है तो अभी tools menu इसमें है कहा, tools menu तो दिखाई नहीं पड़ रहा है तो इस condition में students confused हो जाते हैं, ठीक है तो अभी क्या है कि हम चलेंगे libra writer पर, ठीक है और libra writer को जैसे ही open किया है मैंने, तो यहाँ पर देख सकते हैं यह इस तरह से open हो गया है, अब मैं क्या करता हूँ, इस पूरे paragraph को ले लेता हूँ ठीक है, और अब यहाँ पर देखिए, यह tools जो दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर हमें चलना है, यहाँ पर कर देता हूँ, मैं click, तो mouse से click कर देखिए, आप देखिए, यह सब spelling और grammar से related commands आपको दिखाई पड़ेंगे, चाह हो spelling हो, automatic spell check हो, theosaurus हो, language हो, word count हो, और यह सारी ठीक है, तो यह जो है, tools menu में आपको दिखता है, इसलिए वो question दिया जाता है, कि spelling and grammar check command are situated in, तो tools menu, तो यह tools menu यहाँ से होके आता है, अब देखिए, spelling check करने के लिए, app 7 की दी गई है, ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं app 7 प्रेस करता हूँ, तो यह देखिए, गलत जो spelling है, अ तो यहाँ पर आप click करके, और फिर correct कर सकते हैं, ठीक है, correct कर दिया, तो यह correct हो जाएगा, और उमीद करता हूँ कि इससे confusion दूर हुई होगी, tools menu को लेकर के जो काफी confusion थी, तो अगर वीडियो पसंद आए, तो शेयर करें, thank you for watching this video.